होटल जैसी पनीर चिली आज हम लोग घर में बनाएंगे पनीर बहुत ज़्यादा नरम बनती है दोस्तों और आप ये रेसिपी ट्राइ जरूर से करिएगा फटा फट बन जाती है और मेरे चटरों कैसे हुआ आप रेस्टरेंट जैसी पनीर चिली बनाते है चौपिंग में ये आठ लेसुन की कर लिया है जिसको छोटा-छोटा काट लिया है रेड गलर भी बहुत अच्छा लगता है तो मैंने टमाटर इस्तमाल किया है आप कैसी कम भी इस्तमाल कर सकते हूँ टमाटर अगर ले रहे है तो इसके बीज मत रखेगा वरना पनीर चिली जादा खटी ह हो जाएगी और बीज के दाने दाने भी दिखेंगे ये मैंने टमाटर भी काट लिया अब बस बची है पनीर तो पनीर मैंने या पर 200 ग्राम इस्तमाल करी है इसके छोटे-छोटे टुकडे काट लेंगे आप चाहो तो बड़े-बड़े भी काट सकते हूँ ये 20 पीसेज मै मैंने वो ही इस्तमाल करी है इसको गरम करने से पहले तेल अच्छी तरह लगा देंगे ताकि इसमें कोई भी चीज ना चिपके ये स्टेप आप जरूर से करिएगा अगर आपको पनीर को फ्राई करना है तो मैं तो पनीर को फ्राई नहीं करूँगा क्योंकि यह ना पनीर क मुझे नरम रखना है तो चलिए अब इसमें 2-3 बड़े चमच तेल डालते है तेल को गरम करना है फिर हम लोग इसमें हरे मेर्च और कटेवे लहसुन डाल देंगे इन दोनों को ब्राउन नहीं करना है बस 10-15 सेकेंड ऐसे फ्राई कर लिजे फिर इसमें प्यास डालेंगे इसको भी 10-15 सेकेंड ऐसे फ्राई करना है नरम करेंगे तो वो मजा नहीं आएगा फिर चलिए अब इसमें कैपसिकम और टमाटर भी डाल देते हैं इनको तो जादा बिलकुल नहीं पकाना है वरना टमाटर बहुत जादा नरम हो जाएंगे तो इसमें नमक डाल देते हैं यह मैंने आदा चमच नमक इस्तमाल किया है अब इसको पनीड चिली करने के लिए सॉसस डालते हैं यह एक चमच सोया सॉस है एक चमच सेजवान चेटनी यह सेजवान सॉस जो भी अवेलबल हो आप डाल लीजेगा एक चमच ही इसमें टमीटो सॉस है और एक चमच रेट च चिली सॉस जो रेशियो है वो कुछ ऐसा है कि आपको जितनी चिली सॉस लेनी है उतना ही टमीटो सॉस भी लेना है तो मैं टमीटो सॉस और बाद में डालूँगा पानी के साथ अभी बस इसको अच्छे से मिक्स करकर स्टर फ्राई करेंगे चिली सॉस बहुत जादा खटी होती है उसको बैलेंस करने के लिए हम लोग टमीटो सॉस डालते हैं दस साल पहले जब मैंने कुकिंग करना स्टार्ट नहीं किया था पापा और ममी दोनों चेने सबजी लेने जाते थे संडे संडे और पापा पनीर चिली के इंग्रिडेंट्स लेकर आते थे सबको घर में बहुत पसंद यही रेसेपी और शाम को यह बनती थी महीने में दो बार तो यह बनती थी बिलकुल यही तरीके से और होटल से ज़्यादा अच्छा टेस्ट आता था अभी मैं यह बना रहा हूं तो मिरको बिलकुल वो ही याद आ रहा है और यह बिलकुल पक चुका है तो चली अब हम लोग इसमें धन्या डालते हैं, ये फ्रेश कटावा हरा धन्या मैंने डाल दिया, एक बड़ा चम्मच के आसपास और हम लोग इसमें वाइट पेपर पाउडर भी डालेंगे, वाइट पेपर नहीं हो तो चिंता मत करिये, इसमें ब्लैक पेपर भी डाल सकते हैं थोड़ा तीखापन जादा लगेगा, 10-12 सेकन्ड सेखने के बाद आप देखेंगे कैसी ये सॉस लिपर चुकी है पूरी सबजियों के साथ, ये बिल्कुल परफेक्ट लग रहा है, ये रेडी है, लेकिन कलर थोड़ा सा लाइट लग रहा है, ऐसी रेसिपी इसमें कलर से पनीर डाल देते हैं और मिक्स करेंगे हलके हाथों से, पनीर हम लोग ने कच्ची इस्तमाल करी थी, इसको भी थोड़ा सा पकाना है और कूटिंग भी लेकर आनी है, तो 3-4 चमच के आसपस आप इसमें पानी डाल सकते हो, और पानी को ठिक करने के लिए हम लोग इसमें टम टमीटो सास पहले भी कम डाला था, तो रेशियो हम लोग वो ही फॉलो करेंगे, एक बड़ा चमच के आसपस मैंने हैं आपर सास और ढाला है, टोटल में 2 चमच सास दल चुकी है टमीटो वाली, 2 चमच चिली सास और 1.5 चमच सोया सास, इसको बस अच्छे से मिक्स करेंगे और टमीटो सास के वज़े से थिक और गाड़ी भी हो जाती है ये ग्रेवी, बस एक मिनट के आसपस पकाना है और ये रेडी हो जाएगा, अपनी गरमा गरम पनीड चिली बिलकुल रेडी है, इसको सर्फ करिए 2-3 मिनट के बाद, जो आपको थोरी बहुत सास दिख रही है ये आपस में लिपट जाएगे और बहुत टेस्टी लगेगा, ये सीजन में शाम को मस्त हवा आती है और पनीड चिली मिल जाए तो मज़ा आ जाता है, देखे कितनी नरम बनी है पनीड चिली, चाहो तो आप इसमें थोरा सा धन्या छेड़क सकते हो खाने से पहले, कोटिं हम लोग कभी भी होटल जाते थे तो स्टार्टर में ये हमेशा मंगाते थे, इतनी पसंद थी कि पापा ममी फिर जब सबजिया लाते थे तो महीने में दो तीन बार तो ये बनी जाती थी, आप भी ट्राई करिएगा, घर में जो बनती थी ना, वो होटल से जादा अच्छी बनती थी और मैंने वही रेसिपी आपके साथ शेयर करी है, रेसिपी अच्छी नहीं लगी, तो डिसलाइक बटन अच्छी लगी, तो लाइक बटन और टेलिग्राम में मैंने चैनल बनाया था, कुकिंग शुकिंग, उसको जरूर से फॉलो करिएगा, हम लोग डेली एक न